ओम शान्ति आज के इस संधिया कालिन सत्र में आप सभी का और आप सभी के तरब से आधरनी दिदी जी का बहुत-बहुत दिल से स्वागत है अभिरंदन है दिदी जी वैसे अभिराम भाई जी ने थोड़ा परिचय दिया दिदी जी के विशेस्ताओं के बारे में कितना ही कहें या बताएं ऐसा ही जैसे सूरज को दिपक दिखाना है दिदी जी एक संयुक्त परिवार में पली बढ़ी और 1962 में आप इस्वरी ज्ञान में आई साकार बाबा के साथ मम्मा के साथ आपका सानिध्य रहा आपको पालना मिली दिदी की दो बाते मैं सुरू में बता देना चाहता हूँ दिदी जी को जब विदेश सेवा में गई तो कई वर्षों तक अकेली विदेशों में भ्रह्मन करती रही एक देश से दूसरे देश, दूसरे देश से तिसरे देश तो बड़ी दादी ने दीदी को सेरनी की उपाधी दी थे कि ऐसी जंगल में सेरनी जैसे गुमती है ऐसी दीदी विदेशों में सेवा करती रही बाबा ने एक बार कहा था दादी जी को कि दीदी जैसे अगर एक किस कुमारी मिल जाए तो चुटकी में स्वर्गला दूँ मैं पिछले दिन दिदी से पूछा था कि दिदी ओबीस कहां है अभी तक तो हो सकता है समय रहे तो दिदी लास्टम इसका उतर देगी उसके पूर्व आज है जैसे कि हमारा ये सत्रह यग्य संस्मरन के बारे में आपने साकार बाबा को देखा, मम्मा को देखा हम सब जैसे जनवरी मास नजदीक आता है तो बाबा की स्मृति मानस पटल पर अंकित होने लगती, उभरने लगती है कैसे थे बाबा का जीवन, कैसे पालना करते थे, कैसे मिलते थे तो बड़ी-बड़ी बाते हम सुनते रहते हैं लेकिन आज मैं दीदी से बहुत छोटी-छोटी बाते हैं घरेलू बाते हैं यग्य की वो मैं दीदी से पुछना चाहूंगा और हमारा परवम सवभाग्य है कि दीदी जी उसब देखी है तो दीदी जी अपने आखों देखा हाल 1962 से इस तरह से बाबा को देखा मम्मा को देखी वो सब हमारे सामने अपने संस्मरन अनुभाव युपत सुनाएगी पहला प्रस्न है दीदी जी से दीदी आप 1962 में ज्यान में आई तत्पस्चाथ आप बाबा से पत्र विहार करती थी क्या क्या लिखते थे बाबा को और बाबा का क्या जवाब आता था ओभ शान्ति मैं जब ज्यान में आई तो मैं समथ एक मास में हमको दादियोंने क्योंकि मैं बंबय में थी और महर सामने बहुत दादियां थी रत्वनमयन दादी शीलेंद्रा दादी पुष्पशांता दादी निर्वलशांता दादी और सिक्स्टी-फोर से ट्रकाश बनी दादी सब के पाला में लिए तो जब मैं ग्यान में आई तो पहले दादियों ने सजेस्ट किया के अपना परिछे बाबा को लिखूँ तो इसलिए एक मास के अंदर आपने अपना परिछे दिया के बाबा मैं आपकी बच्ची बनी हूँ मैं मारी उमर इतनी है अबने ये M.E.V.S पढ़ाई पड़ी है आदी आदी अपना परिछे लिखा फिर एक आद मास के बाद कहा आप अपनी कर्म कहानी बाबा को लिख कर बेजो तो हमने कर्म कहानी लिख कर बेजी तो उन दिनों में क्या होता था हम बत्र लिख कर दादियों को देते थे और दादिया या बाई पोस्ट भेज देती थी या कोई बाई हैंड डिलिवरी करते थी कोई दादी जा रही थी तब भेजती थी तो जैसे मेरा दूसरा पत्र है वह हमने रत्वन मुहिनी दादी से बेजा वह जा रही थी मदुबन और उनके हाथ बेजा पिर जब दादी वापस आई तो कहा कि बाबा ने आपका पत्र पड़ते ही जैसे कि बाबा के सामने आप आ गई क्योंकि वैसे पत्र के साथ हम अपना पासपोर्ट साइस का फोटो भी बेजते थे नपरीचे लिखते थे तो और दादीों ने कुछ कॉमेंट भी लिखी होंगी तो बाबा जबी भी पत्र लिखते थे नेच्रली सेंटर पर लिखते थे उसमें बागी सब बाते लिकर तो उस समय शरू में कुछ पशांता दादी थी इन चार्ज वाटर्लू मेंशन में तो वो फोन करती थी निर्मला आज तुमको बावा ने याद किया तो सिर्फ अप्मारा नाम ही होता था और इतना नशाच चर जाता था बावा ने हमको याद किया फिर जब मैंने सेंटर खोला 66 में मैंने सेंटर खोला और तब से जब सेंटर खोलती थी तो फिर नेचरल यह है बावा को मैं खुद समाचार लिखती थी तब बावा का जैसे के फुल पेज का हमको पत्र आता था और बावा का पत्र आप सभी ने देखा होंगा बडे बडे लाल अक्षर पेण से लिखते थे और इशु दादी फिर उस पर हिंदी में लिखते थी कियोंकि बावा सिंधी में लिखते थे और सिंधी अक्षर भी सिंधी वालों को समझ मैं नहीं आते थे इसलिए शिंधी में भी जो लिखते थे न, तो भी इशु दादी को फिर शिंधी में उसका प्रॉपर्ली लिखना पड़ता था। तो बाबा लिखते थे तो शुरू शुरू में कुछ न कुछ टाइटल लिखते थे। सरल है, निर्मल है, निर्मान चित्थों आधी आधी। तो क्योंकि बाबा था, वो हर एक की रग को जानता था। ये बाबा की विशेश्ता थी कि वो पांच मिनिट में व्यक्ति को देखकर, उसको परक्ष जाते थे। अंदर क्या है, बार क्या है, पास्ट क्या है, फ्यूचर क्या है। क्योंकि कई वार ऐसे होता था, कि जो निमित टीचर थी, जब अपने स्टुडन्ट को लाती थी, तो कभी-कभी स्टुडन्ट है, वो शुरू-शुरू में बहुत सर्विसेबल होते हैं, तो टीचर उसका प्रसंसा करती थी, बाबा को कि बाबा ये तो बहुत अच्छा है, सर्विसेबल है, ये है, वो है। फिर ओ टीचर के बाद बाबा के साथ जो दादी होती थी न, उसको बाबा कोमेंट करते थे, ये चलने वाला है या नहीं चलने वाला है। तो जो मेरे बारे में भी प्रकाशमनी दादी को बताया, मेरे सामने नहीं बताया, मेरे पीछे बताया, कि ऐसी 21 नहीं पर 30 कुमारिया मुझे मिल जाए तो मैं चुटकी में स्वर्ग बना दूँ। पर तो अभी तक स्वर्ग नहीं बना है क्योंकि वो चोबिस नहीं मिले हैं दीदी अभी तक स्वर्ग नहीं बना है मतलब बाबा को अभी मेरे जैसी तीस कुमारिया नहीं यग्य का पहला मकान आप सब को जानकरी हो कि दीदी के पिता जी ने बाबा को बना करके दिया था, पहला मकान, बना बनाया मकान, यह पुरे यग्य तिहास में पहला मकान था, जो दिदी के लवकिक पिता जी ने बाबा को बना बना करके पूरा कंप्लीट करके दिया था, दिदी आपने बहुत सुंदर बाते आप बताई कि किस तरह से बाबा को पत्र लिखते थे और बाबा नेक वाधियों से आपको विवूसीद करते थे दूसरा प्रसने दिदी जैसे अभी मुरली से पहले हम देखते हैं इस्टेज पर मदुवन में या सेंट्रों में एक भाई या एक बहन योग कराते हैं ओ दो भाई योग कराते हैं, बाबा की समय क्या होता था, बाबा जब मुल्ली सुनाने आते थे, तो उस समय क्या प्रथा थी दिदी? ओम शान, उस समय भी कोई न कोई योग कराता था, और यदि मम्मा मधुबन में होती थी, तो बाबा के आने के पहले, मम्मा मुल्ली चलाती थी, और जैसे ही मम्मा सुनती थी बाबा का खड़ाव का आवाज, तो खड़ाव का आवाज आता है, मम्मा बंद कर देती थी और योग कराती थी, और मम्मा यहां बैटी है, बाबा यहां बैठा है, बाबा मुल्ली चलाते थे, मम्मा बैठी रहती थी, और मम्मा बहुत ध्यान से मुल्ली सुनती थी, यहां से सामने बैठना माना, ऐसे देखना न, तो सारा समय, एक टिक ऐसे बैठ कर, बाबा की मुल्ली बहुत ध्यान से सुनती थी, तो जैसे कि बाबा भी बड़े स्ट्रिक्ट टीचर थे, हमेशान का एम रहता था, कि स्टुड़न्ट टीचर के पहले आ जा, तो क्या होता था, बाबा आने के पाँच मिनिट पहले आप देखेंगे, सब आगन में दोरते दोरते पहुंच जाते थे, कि बाबा के पहले पहुंच जाए, और उन दिनों में तो सब यंग थे, तो क्या करते थे, कि हिस्ट्री हॉल में, हिस्ट्री हॉल ही था, तो हिस्ट्री हॉल में किसी को भी दिवार को टेकर नहीं बैठना था, कोई सोफा, उन दिनों में सोफा कुर्सी कुछ जाएंग, सब को पट में बैठना होता था, और कई वार मूरली के पहले, बाबा कबनों में चक्कर लगाते थे, के सब उठकर क्लास में गए हैं, और उठकर अपनी बैठ वगेरे ठीक बना के गए हैं, ऐसे नहीं के चद्दर इदर उदर फैंक कर, कपड़े इदर उदर फैंक कर गए नहीं, और उम भी साफ होना थे, तो बाबा कभी-कभी रात को भी चक्कर लगाते थे, के सब कैसे सोये, सात्विक नींद है, राजसिक नींद है, तामसिक नींद है, उनके चेहरे से बाबा को मालूम पढ़ जाता था, के शान चित है, हर्शित चित है, या कुछ सोचते हैं आदी आदी, तो बाबा बच्चों की सिक्षा भी देते थे, साउधानी भी देते थे, तो प्यार से पालना भी करते थे, इसलिए सभी का बाबा से प्यार भी था, तो बाबा नाराज ना हो, उसके उपर बहुत ध्यान देते थे, हम समझ सकते हैं दीदी, बाबा इतने उमर में भी कितना ध्यान रखते थे सब का, और जैसे आपने बताया है, बाबा थोड़ा इस्टिक थे, और आप सब को मालूम हना चाहिए, कई बार दीदी को भी बाबा इस्टिक बोलते हैं, आप सबने देखा होगा, मुलिक समय पीछे दर्वाजा बंद करा देते हैं, तो अगर लेट आए तो, वो परभाव दीदी को पर है, बीबियो, दीदी जैसे आपने बता दिया कि साकार में बाबा और मम्मा दोनों पार्टी वालों से मिलते थे, जैसे क्या रूपरेखा होती थी दीदी, उसी समय सबसे लाइन से मिल लेते थे, या फिर एक-एक बच्चों से मिलते थे, या एक ही बार सबसे मिलते थे, यूजवली पहले दिन जैसे पार्टी बैठ कर बाबा के कमरे में मिलते थे, फिर किसी को पर्सनल ही मिलना होता था, तो टीचर हम बैणे ले जाते थे, फिर निकलने के पहले एक वार गिफ्ट के लिए मिलते थे, कमरे में बाबा गिफ्ट देते थे, बाबा अपने हाथों से यह देते थे, सब को एक-एक अपने हाथों से गिप्ट देते थे और छोटा ग्रूप होता था उस समय तो अभी तो हजारों की संख्या में लोग आते हैं उस समय तो छोटा ग्रूप होता था और ज्यादा तर एक वार ब्रम्मा भोजन होता है तो ब्रम्मा भोजन इस्ट्री हॉल हा या चट पर इस्ट्री हॉल के उपर खुला चट उस महां पर होता था और सब जैसे नीचे बैट कर सामने सामने बैठ कर, बोजन करते थे, मम्मा को तो मैं बंबई में ही मिली, मैं कभी मदुबन में नहीं मिली, क्यूंकि मैं 62 के एंड में आई, और मुस्ट अटाइम मम्मा बंबई में थे, बंबई और बीच-बीच में पुना चकर लगाती थे कभी-कभी, तो मम्मा को मैंने कभी मदुबन में नहीं देखा, और जब शुट्टी लेते थे, तब मिलते थे, तो समझो, कम से कम तीन वारी पाटी बाबा से मिलती थे, जब ब्रह्मा भोजन होता था दीदी, उसमें बाबा साथ होते थे सबके? जरूर, अच्छा, जरूर, ब्रह्मा बाबा सामने बैठते थे, हम लोग ऐसे लाइन में बैठते थे, जहां जैसे गद्धी है, उस वहां ब्रह्मा बाबा बैठते थे, साथ में सब की बीचें भोजन करते थी दिदी सचमुच बहुत पालना की लिये हैं दिदी आप सब दिदी अगला प्रशन है आप जैसे बताई कि बाबा से पहले आप मम्मा से मिली और मम्मा से बहुत पालना लिये है दिदी ने ये कितने सिखने की बात है दिदी ने एक बार बताया था कि मम्मा से कुछ भी बात दिदी पूशती थी तो मम्मा कहती थी बाबा को पत्र लिखो ये जिसे आज कल बहुत सिखने की बात है कि हम हर बात को जिसे बाबा तब पहुंचाएं आपने मम्मा को देखा दिदी, मम्मा को संपून होते भी देखा, मम्मा की ऐसी क्या च्छवी थी जिसमें विशेज ध्यान जाता था मम्मा की उपर? मम्मा महुत दीर, गंबीर और मीठी थे, सच्छ मुच कुमारी होते भी मा का पाथ बजाया थे, तो मा की मम्मता जैसे होती है न, कितना भी हो, छोटे बच्चों को मा से ज्यादा प्यार होता है। तो हमको भी भल मम्मा से हमको दो अड़ाइस साल ही मिलना हुआ, परंतु हमें मम्मा से विशेश प्यार था। और जब, क्योंकि यह यहां की विशेशता है, कि चाहे कितने भी बड़े हैं, हम कितने भी छोटे हैं, हम मिल सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, लिन दिन कर सकते हैं। देखो, दुनिया में सादू, संत, महात्मात हैं, जो भी होके गए हैं। जैसे साइबावा बहुत प्रसिद्ध थे, किसी को मिलने का परसनली थोड़ी चांस मिलता था। सभा में चलते चलते आशिरवात दे दिया। कोई प्रश्ण बद पूछ नहीं सकते थे। लेकिन हमने जब ज्ञान में आने के बाद, किन चार मास के बाद मैंने ममा से पूछा। मैं मेडिकल प्रैक्टिस करना नहीं चाहती हूं, सरेंडर होना चाहती हूं। ममा नहीं कहा नहीं, ब्रह्मा बाबा से मिलो ना, तब पूछना। तो ज्यान की बाते हैं या ममा क्लियर करते थे। साथ दीन के कोर्स के बाद मैंने ममा से प्रश्ण पुछा ममा ने पुछा सब ठी ठाक जान योग समझ में आता है कोई प्रश्ण है तो मैंने कहा कि ममा क्राइस्ट की आत्मा जब पहले आई सतो प्रधान थी क्रिष्ण की आत्मा भी पहला जनम में सतो प्रदान थी तो उन दोनों में क्या अंतर तब ममा ने क्लियर किया कि क्राइस्ट की आत्मा द्वापर युग की सतो प्रदान थी और क्रिष्ण की आत्मा सत्यु की माना जनम से सतो प्रदान थी तो जैसे मम्मा ज्यान योग के प्रश्न जवाब दे देती थी बाकि जीवन का जो फैंसला करना होता था तो ब्रह्मा बाबा से करना होता थी तो सच मुछ मम्मा की बहुत बड़ी विसेश्टा थे कि जो भी बड़े डिसीजन होते थे कोई भी दीदियों के बहनों के तो बाबा तक पहुचा देते थे दीदी हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपने साकार बाबा को देखा यहां मदुभन में बाबा की दिन्चरिया कैसी रहती थी सुबा से लेकर साम तक किस तरह की दिन्चरिया रहती थी सुबा उठना से ले करके नास्ते ले से कर दो फर तक साम को रात को कितने बज़े सोते थे थे थोड़ा हम वो द्रिश से देखना चाहते हैं बाबा की दिन्चर्या काफे फिक्स होती थी सवेरे उठकर विचार सांगर मंतन करते थे रात में भी उनका जो सोना था ना बहुत लाइट नींद होती थी क्योंकि अभी भी जो बाबा का कमरा है दरवाजे के बार आप देखेंगे तो कई बेहनों का कमरा भी होता था तो यदि कोई बेहने रात में भी टॉइलेट जाना है इदर उदर जाना है यदि वहाँ से पास होती थी तो बाबा पूछते थे कौन आया है बच्ची ठीक है सब रात में उठते हैं तो फिर सवेरे उन दिनों में अमरत्वेला साथ में नहीं होता था 68 माई तक सब अपने अपने कमरे में अमरत्वेला करते थे तो बाबा भी अपना विचार सागर मन्थन कमरे में करते थे मूरली की तयारी करते थे तो सवेरे अमरत्वेले मूरली मूरली के बाद बाबा के कमरे में चैंबर होती थे कई दादियां क्या करते थे बाबा के पास जाकर कहती थे बाबा आज आपने ये मूरली की पॉइंट बहुत अच्छी संजाए बैने तुम्हा लोगों को मास्क पहनना अच्छा नहीं लगता है कितनी वारी कहने पड़ता है हमेशा कहना पड़ता है पहन कि रही है सभी ना तो वो समझो चेंबर में मूरली का मन्थन चलता था फिर कभी-कभी बाबा पैदल करते थे मूरली के बाद क्योंकि हम पुराने एकदम दिनों की बात नहीं करती थी हमें अपने दिनों की बात करती हूं क्योंकि पुराने दिनों में तो बैगरी पार्ट में माउंटन पर घुमाने ले जाते थे तो वो पैदल करते थे और पीछे किछन में चक्कर लगाते थे उनका भी टाइम फिक्स होता था हम सभी को मालूम होता था कि बाबा किछन में कब आएंगे तो हम लोग क्या करते थे बाबा के रास्ते में खड़े हो जाते थे या तो किछन में मदद करते थे तो बाबा भी आकर देते थे कैसे हैं क्या है बोलते थे और सम्झो नास्ते के बाद फिर कंस्ट्रक्शन देखने जाते थे क्योंकि उन दिनों में भी कंस्ट्रक्शन तो यग्यमे चलता ही आया है नए नए मकान बनते ही रहें तो जो भी रास्ते में मिलता था बाबा अपना कुछ न कुछ जो विचार सागर मंतन किया होता था वो सुनाते थे फिर बाबा पोस्ट लिखा लिखवाते थे ओफिस में इशु दादी को उशी दादी सिलेक्ट करती थे और बाबा को मुली की जो जो पोस्ट आय थी उसका सुनाती थी और बाबा उनको लिखवाते थे क्योंकि दस सवा दस बजे पोस्ट कोई न कोई भाई है वो लेके पोस्ट आफिस में डाल के आता था उसके बाद बाबा गर्मियों के दिन में अपनी जोंपडी में बैठते थे और शर्दी के दिन में अपने कमरे में तो जिनको भी पर्सनली मिलना होता था उनको बाबा या तो कमरे में शर्दी के दिनों में गर्मी के दिन में जोंपडी में मिलते थे और आप लोगों ने सुना होंगा कि जब जोंपडी में बैठते थे एक चीडिया रो जाती थे और बाबा कहते थे लच्चु दादी बाबा की ब्रह्मनी थे लच्चु बेटा इस बच्ची को टोली खिला मतलब चीडिया भी बच्ची लच्चु भी बच्ची तो इसलिए रोज तोली खिलाते थे तो रोज वो चीडिया आते थे और तोली खाते थे ठंडी के दिनों में भी बाबा जब चक्कर लगाते थे देखते थे कि कोई लेबरर के पास गरम कपड़ा नहीं है फौरन लच्छु को कहेंगे लच्छु बेटा इसको इस बच्चे को गरम स्वेटर दो तब से ये रसम हुई है हर शर्दी में यहां हर लेबर को ब्लैंकेट एक ब्लैंकेट मिलता है अभी तक ये रसम चालू रही है बाबा को ख्याल होता था कि यहां की शर्दी माउंट की कितनी है तो लेबरर को ब्लैंकेट जरूर देना है तो क्या है कि बाबा चाहते थे बच्चों से खेले भी कभी बैडमिंग्टन भी खेलते थे कभी बच्चों के साथ क्रिकेट भी कहलते थे और जूले में भी बैठते थे आपने देखा होंगा दादियों का बाबा के साथ जूले में बैठना यहां पांड़भोन में जूला था उन दिनों में जहां रतनमुईनी दादी की ओफिस वगेरे है तो किचन वाँ था जूला यहां था तो बाबा चाहते थे बच्चे खुश रहें बच्चों को भास्ना आवे कि तुम ही से खाओं तुम ही से बैठों तुम ही से खेलूं आदियों मुझे याद है बाबा के साथ आमने बोजन किया रमा बाबा के कमरे में रहती थे तो गरम गरम रोटी लच्चु मना कर किलाती थी और हमको भी बाबा ने गिट्टी किलाई थे तो जैसे बाबा हरे को भासना देते थे दिदी दोफर को बाबा रिष्ट करते थे अराम करते थे उनका भोजन दे दो बजे के पहले नहीं होता था उसके पहले अपना विष्वक रतन भाई उनका मालिष करता था श्नान करते थे पोजन करते थे फिर आराम करते थे फिर साड़े पांच बजे फिर अपना जो अंगन था ना क्योंकि बाबा के कमरे के बार कीन तरफ दिवाल होती थे वहाँ खट्या रहती थी तो उस पर बैठकर वो विष्णू के पोज में बाबा लेटे रहते थे और हम दो बहने मिल कर जाती थे क्या ले नहीं जाते थे कभी तो बाबा कहींगा आओ दो हंसो का जोड़ा और फिर जो अपना मनन मंदन करते थे सुनाते थे फिर बाबा रातरी क्लास जरूर कराते थे तो रातरी को भी साड़े आड़ नव बजे आधा गंटा क्लास होता था और बाबा क्लास में देखते थे कौन ध्यान से सुनते है कौन नहीं ध्यान से सुनते है और कहते थे कि सामने बैठने वाले ऐसे ऐसे करें तो सुनाने वाले को मजाएंगा कहते थे ना डांसिंगल कब एंजोई करती है जो देखने वाले एप्रिशियेट करते हैं तो इसलिए सामने बैठने वालों को बहुत अलर्ट होकर बैठना पड़ता है कोई जुटका खाया या वासी खाई बहुत कहते हैं इसका मतलब इसको इतना मूरली में रस नहीं आता और आथ को दस बजे तक सो जाते थे सब के सामने द्रिस्या गया बाबा का दिन चरिया जैसे बाबा के सामने सब सीर हिलाते थे दिधी आपके सामने भी सब हिला रहे हैं सीर अलंटों को बैटे हैं अमृत बेला का टाइम तो आपने बताया दिधी साड़े चीन का टाइम उस समय fix नहीं था दिधी अगला प्रशना है कि बाबा ब्रह्मा बाबा के बारे में कई बार हम मुडलियों में सुनते हैं कि गाउं का छोरा था, गाये चराते थे, नंगे पैर गुमते थे, सीर में पठका बानते थे और ऐसी कई बाते सुनते हैं ब्रम्हा बाबा की आत्मा, स्री कृष्ण की आत्मा, अंतीम जनम में इस तरह का सीन और कोई बात आपने बच्पन की सुनी हो दिदी, बाबा के बारे में दादियों से और या इसकी पीछे क्या रहर्ष्य है? मतलब बहुत साधाराण जीवन था, नंगे पाओं गुमते थे, गाओं के चोरे थे और उनके लोकिक पिता जी स्कूल टीचर थे, तो उन दिनों में स्कूल टीचर को बहुत रिगार्ड देटे थे कई बार स्कूल टीचर को घर में अनाज भी बेज देते थे ने, गुरू के लिए भावना होती है और बाबा कहते हैं के उन दिनों में अनाज भी बहुत सस्ता था एक आने मन गेंचावला देते हैं तो स्कूल टीचर के दांचे कभी कोई दूद पहुचाता था, कोई अनाज पहुचाता था और बहुत उनका रिगार्ड रहता था और उनका चाचा मुल्चन चाचा का भी बाबा कई वार वर्णन करते हैं बहुत दानी था और दान करता था तो जब बाबा बड़े हुए तो उनों ने जवारत का धन्दा पसंद किया और उसमें बहुत सक्सेस्फुल रहें उनके पास क्रिएटिविटी थी नए नए निजाइन की वो सब अंगुठी, एयरिंग, नेक्लेस, हाथ के कंगनादी बनाते थे और उसके साथ साथ क्या करते थे कि गरवालों को पहले पेनाते थे बेचने के पहले गरवालों को पहना कर पीछे बेचते थे तो समझो, घरवालों को भी नशा रहता था और आपने सुना होंगा के काफी युक्ति बाज थे क्यूंकि एक वारी दुकान से चोरी हो गई अभी चोर को कैसे पकड़ें तो मार पीठ करके नहीं परंतु चाला की से कहा के चलो जिसके उपर शक आया वो बच्चों को कहा चलो मैं आपको नया शर्ट दूंगा आपने हीरे कहां रखे है बताओ तो बच्चों ने बता दिया और सच मुच उन बच्चों को शर्ट लेकर दिया मतलब कि अपना काम भी निकाल लेते थे तो साथ साथ लड़ाई छगड़ा या गुसा कहने के बात ने जी दी दी ब्रह्मा बाबा जैसे बच्चपन की बाते हम सब सुनते हैं बड़े हुए उसके बाद का जीवन लंबा इतिहास है बाबा के जीवन का दीदी एक प्रस्न है किसी ने पूछा है कि बाबा के समय खान पान की विवस्था कैसी थी यहां तो पकोड़ा बनता है हलवा बनता है पनिर की सबजी बनता है मना ब्रह्मा बोजन हो गया उस समय क्या खान पान में कैसा रहता थे दीदी मतलब क्या सिंपल रहता था कि तो शुरू शुरू में तमाल पानी खिलाया, बादाम पिस्ते की मिठाई खिलानी, रेश्मी कपडे सब को मिले, नाइट ड्रेस वगरे रेश्मी मिले, परन्तु जब बैगरी पाठ आया, तो उस अनुसार हुआ, और एक को अपना फिक्स बताना है, एक रोटी खाना है, तो एक रोटी खाना है, दो रोटी खाना है, तो दो ही खाना है, ताके रोटी बचना जाए, फैक ना देनी पड़े, तो इसलिए सब का फिक्स खाना था, और यदि कोई कहे के मुझे खिर अच्छी नहीं लगते है, मुझे पापड चाहिए, तो वो समझ था, कि मैं च्या करता हूं खीर का, और पापर सिंपल है, वो खाता हूं. परन्तु बाबा कहता था, ये भी लाला चाहे लोब है. ये अच्छा नहीं लगता, वो चाहिए, ये नहीं होना चाहिए. यग्यमें जो मिलता है, जो बनता है, प्यार सिखाओ. तो जैसे फिक्स भी था, और कोई अपना स्पेशल नहीं बनाते थे. जो बिमार होते थे, अलग बात होती थी, परन्तु ऐसे नहीं खुद जाके बनाते थे. बिमारों का बोजन भले कोई बनाता था, और मनता भी था, परन्तु सिंपल खाना, परन्तु वराइटी भी और आज तक भी जैसे दादी प्रकाश्मनी थी, उन्होंने भी ऐसे रखा था, कि जो भी आते हैं, तो नया गुरुप आता था न, तो बाबा भी पूछते थे, सब ठीक ठाक है, नींद ठीक आई, ब्लैंकेट वगेरे, सब ठीक था, पूछते थे. किसी को कुछ ठंडी लगती है, तो एक्स्ट्रा ब्लैंकेट या राजाए दी जाती थी, तो बाबा भी सबको कूछते थे, सब ठीक ठाक है, और बीच बीच में कचरी भी चलती थी, जब शुरू शुरू में, कचरी भी होती थी, ममा, बाबा बैठ कर पूछते थे, किसने किसको दुख दिया, किसने किसे दुख लिया, तो ये कचरी भी होती थी, मतलब है, का ध्यान रहता था, कि हम किसी को दुख न दे, और बाबा, ममा, दादियों का ध्यान रहता था, सब कॉंफर्टेबल रहें, काश्मानी भी, जब भी विदेशी आते थे, पुछती थी, क्या खाना हाई? डबल विदेशी कहते थे हमको, पटेटो चिप्स चाहिए, तो आलो की चिप्स बनावाती थी, अभी कहते थे, समोसा चाहिए, गुलाब जामन चाहिए, तो जब भी भी स्पार की पिकनिक होती थी, आभी भी होती रही, तब तक समोसा गुलाब जामन पिकनिक में जरूर होगा. दीदी, बाबा के समय भी समोसा गुलाब जामन बनता था? क्यों नहीं? मना बाबा सब प्रकार की पालना करते थे. आइस्क्रीम का संचा भी वो पुराने जमाने का था ना, आइस आसपास रखके गुमाकर बनाते थे, अभी तो मशीन हो गए हैं, मशीनों से काम चलता है, पर उन दिनों में आइस्क्रीम का संचा भी रखते थे और खिलाते थे. देदी, हमने सुना है कि बाबा तो जैसे आपने बताया स्वागत करते थे सब बच्चों का और बिदाई की बाब बता रहे हैं, पहले हमने ऐसा सुना था देदी कि बाबा वो पांड़वन के पीछे, कीचन के पीछे जो बरगत का ज़ाड़ है, वहां तक बाबा बच्चो और बादाम डालते थे, और सब जो पार्टी वाले आते थे, आप बाबा बच्ची आते थे, वह एकदम यहां से जाते थे और घर का सरिंगार जा रहा है, गीद बसता था, क्या होता था देदी उस समय, क्योंके मैं ब्रम्हा बाबा के सामने चोंसर्ट, पैंसर्ट, छांसर चार वारी गई होंगी मदुबन में, साल में हम एक वारी आते थे यहां, क्योंके उस समय हमारे डिस्पेंसरी भी था, तो ग्रूप को लेकर साल में मार्च एपरिल में जब बच्चों को छुटिया होती थे, तब हम आते थे, तो जहां तक मुझे याद है, हमने वहाँ ही बाबा की ओफिस में छुटिया है, बाकी रमेश भाई ने अपने जो अनुभव में सुनाया है, कि उस समय बाबा पैड तक नीचे आते थे, और रुमाल से छुटिया देते थे, तो समझो, कई बाबा जाते भी होंगे, पर हमेशा नहीं. वो बादाम मिस्री खिलाते थे दीदी ऐसा सुनते हैं तो आपको बादाम मिस्री खिलाएं कहीं बाबा अच्छा वो खिलाएं वो तो बादाम मिस्री गो सुन कम सुन बादाम मिस्री और एलाइची वो बाबा खिलाते थे सबको दिदी मम्मा के संबन में जो प्रशन है वो तो आपने जवाब दे दिए दिदी एक प्रशन हो रहा है दिदी कि साकार बाबा से सभी बहुत प्यार करते थे जो भी बच्चे युवा जवान सब बाबा को बहुत प्यार करते थे और सभी को ऐसा महसूत होता था कि बाबा होता था कैसे जैसे किसी को यह नहीं लगता था दीदी कि मुझे मेरे से ज़्यादा प्यार करते हैं बाबा सब को यह लगता था कि बाबा मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं कभी किसी ने यह कंप्लेंड नहीं कि कि बाबा निर्मलशांता दादी से या ब्रिजेंद्रा दादी से आपने लोकिक बच्छों से ज़्यादा प्यार करते हैं। क्योंकि नेचरली है, जो सर्विसेबल है, अग्याकारी है, वफादार है, फर्मान बर्दार है, सर्विसेबल है। उनसे बाबा का अधिर प्यार होता था। और अन्तु फीलिंग सबको ऐसी आती थी। चाहे लुटेरा बाबा के सामने आये, चाहे खुनी। क्योंकि कई है ऐसे भी जिनोंने अग्यानता में खुन किया होता था और बाबा के सामने आये थे। परन्तु बाबा ने मालूम होते भी फील नहीं होने दिया कि बाबा जानते हैं तुम्हारा पास्ट और बाबा का प्यार कम मिला हो यह नहीं। बाबा का प्यार सब बच्चों से समान होता था और सब समझते थे बाबा मुझे बहुत प्यार करें। दिदी बस एक प्रस नहीं हो दिदी बस लास्ट है यह दो हजार बीस खट्टी मिठी यादों लेकर के जा रहा है दिदी मैं समझता हूँ पहला साल होगा आपका कि आप कहीं आत्रा नहीं कर पाए हर वर्स दिदी छे महना यहां रहती है और छे महना पूरा वीदेसों में चक्कल लगाती रहती है यह दो हजार बीस अब बिदाई होने वारा दिदी अब दो हजार बीस को आप किस तरह से याद करना चाहेंगे और दो हजार एकिस के लिए हम सब के लिए क्या पेड़ना देना चाहेंगे हर दिन समान ने ही 2020 में काफी परिक्षाई आई काफी uncertainty रही मालूम नहीं था के ये Corona कब पुरा होंगा और बढ़ता ही गया बढ़ता ही गया बढ़ता ही गया परन्तु हमने देखा कि बाबा के बच्चे सब अचला डोल रहे हैं कई बच्चों को Corona हुआ भी सह कोई कोई ने शरीर भी छोड़ा अमारे दादी ने जान की दादी ने कोरोना के बीच शरीर छोड़ा तो क्या है के सब विधी बदल गए आना जाना सब बंध हो गया परन्तु हमने देखा शिवा बहुत हुई जो वेबिनार हुए सेमिनार हुए कोर्सिस की ये लाइन पर जूम द्वारा कोर्सिस हुए मूरली याँ जूम द्वारा चलती है तो जू लोग सेंटर पर नहीं आते थे अभी घर बैठे मूरली सुन सकते हैं तो मूरली सुनने वालों की शंक्या बढ़ गई कोर्स करने वालों की संक्या बढ़ गई और कई उन्हें इंटरनेट द्वारा कोर्स करके मूरली के स्टुड़न्ट भी बन गई तो ये पाजिटी बात है दिदी दो हजार बीस ले ये क्या है बावा कहते है ना जो कुछ होता है इसमें खल्यान भरा हुआ है तो हम तो पोजिटीव रीती से ही देखेंगे अब भविष्य में हमको क्या करना है तो भविष्य भी अंसर्थन है कब तक ये चलेंगा मालूम ने परन्तु एक बात अभी हमको ध्यान में रखनी है विनाश कब भी हो सकता है अपना मौत कभी भी हो सकता है इसलिए बाबा जो कहते हैं एवर रेडी रहो अपने आपको बाप समान बनाओ तेवर पुर्शात करो और संडे की मुरली में भी बाबा ने हमको अच्छा लेशन दिया बीती को चिंतवना नहीं है पास को पास करना है और पास वित ओनर बनना है प्रेजन्ट हमको सब को देते रहना है स्ने सदभावना शुभावना जो भी बाबा से हमें खजाने मिले हैं उस खजानों की गिफ्ट देते रहो सबको दाता बनकर देते रहो और फ्यूचर के लिए बाबा ने कहा अपने फीचर ऐसे बनाओ जो उनको अपने इस्ट देता का दर्शन हो शुभावा का दर्शन हो आप दरपन बन जाओ और बाप का उनको साक्षातकार कराओ तो मैं यही कहूंगी के जो भी यहां आपने सुना है क्योंकि सुना भी है और योग द्वारा कई खजाने जमा किये होंगे तो वहां भी जाकर बाबा कहते हैं गर-गर को मधुबन बनाओ मधुबन में तो सब हमेशा रह नहीं सकते हैं आते हैं उनको जाना है पहलाती है अपना किमती समय निकाल करके हम सब के लिए समय दिये एक बार दीदी का पुना बहुत-बहुत धन्यवाद दीदी ने अपना पूरा एक जीवन का अनभाव हमारे सामने रखे ममा बाबा का द्रिश से हमारे सामने ला दिये और सच मुझ जब-जब जनवरी मास आता है तो हम सब के अलोकिक पारलोकिक पिता कैसे ब्रह्मा बाबा थे उनकी स्मृतियां ताजी होने लग जाती है तो दीदी ने अपना पूरा एक बृतांत अनभाव हमारे सामने रखे दीदी आपका एक बर्बुना बहुत बहुत धन्यवाद अभी हम सब ही दो मिनट बाबा को याद करेंगे